नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार न्यूज़ के साथ, मंडे पॉजिटिव न्यूज़। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा कि मुख्यमंत्री ने दी युवाओं को सौगात, 9000 से अधिक पदों पर युवाओं की होगी भर्ती। और इसी के साथ साथ आप लोगों ने देखा कि तेरह सौ अड़सठ पदों पर होगी भर्ती और इसी के साथ साथ 440 पदों पर भर्ती प्रक्रिया हुई तेज। और इसी के साथ साथ आप लोगों ने देखा कि भर्ती नियम में जो नज़रअंदाज करते हुए जो भर्ती प्रक्रिया की गई और जब पता चला तो उनको बर्खास्त कर दिया गया। क्या है पूरा मामला देखेंगे, पूरी जानकारी देंगे। तो जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करें। बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को सबसे महत्वपूर्ण जो कल मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे मुख्यमंत्री जी जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भेंट मुलाकात कार्यक्रम में जा रहे हैं और वहाँ पे एक बोलना चाहिए लड़की के द्वारा, अ, मुख्यमंत्री जी से कहा गया कि हम युवाओं को सरकारी नौकरी दिया जाए। चूँकि वो एक विशेष पिछड़ी जनजाति के तहत जो है युवा आते हैं, तो मुख्यमंत्री जी ने ये घोषणा की कि पूरे हमारे प्रदेश में 9623 पदों पर जो युवा हैं उनकी भर्ती होगी और उनकी योग्यता के अनुसार तृतीय श्रेणी और चतुर्थ श्रेणी में भर्ती होगी। अब आप देखे होंगे कि चाहे वो सरगुजा संभाग हो या बस्तर संभाग, यहाँ पे जो जनजाति, अ, की जनसंख्या है वो सर्वाधिक है। तो यहाँ पे जो तृतीय और चतुर्थ श्रेणी की भर्ती होगी उसमें वहाँ के युवाओं को बहुत ज़्यादा तवज्जो दिया जाएगा। तो ये उन युवाओं के लिए बहुत ही अच्छा बोलना चाहिए, अ, परिणाम है, संदेश है। जाहिर सी बात है, जैसा कि मैंने आप सभी को कहा है कि मुख्यमंत्री जी कंटिन्यू सभी विभागों की समीक्षा बैठक कर रहे हैं। यहाँ पे जो शासन में प्रस्तावित है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 2000 इंजीनियरों की भर्ती होगी, तो कहीं ना कहीं जब इतनी मात्रा में भर्तियाँ होंगी तो साथ में ये जो 9000 पद है, आप लोगों ने देखा कि 3000 जो है स्वास्थ्य विभाग की भर्तियां हैं और इसी के साथ साथ अनेक भर्ती ऐसी लौट के लौट आएंगी। तो यहाँ पे शासन और मुख्यमंत्री जी ने कहा, कह दिया है सभी विभागों से कि आपके जितने भी विभाग में खाली पड़े पद है उसको आप वित्त विभाग के पास भेजिए और इस पर जो है भर्ती प्रक्रिया अपनाई जाएगी। इसी कड़ी में आप देखेंगे कि ये जो सप्ताह है अत्यंत महत्वपूर्ण है। मैंने आपको कहा है कि आने वाला एक एक दिन आप सभी के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाला है।
कौन सी भर्ती किस पिटारे से निकलेगी ये भी आपको समझ नहीं आ पाएगा, क्योंकि भर्तियाँ इतनी हैं, पोस्ट इतने हैं अलग-अलग स्ट्रीम वालों के लिए, चाहे वो आठवीं हो, दसवीं हो, बारहवीं हो, ग्रेजुएशन हो। अब वो ग्रेजुएशन भी अलग-अलग स्ट्रीम वालों के लिए, कोई एग्रीकल्चर वाला हो, कोई इंजीनियरिंग वाला हो, कोई बोलना चाहिए पशुधन विभाग हो या उद्यानिकी वाला हो, या बोलना चाहिए केमिस्ट्री वाला हो, बीएससी वाला हो, आर्ट्स वाला हो, कॉमर्स वाला हो, सभी के लिए वैकेंसियाँ निकलेगी। तो आप उस चीज़ों के लिए निश्चिंत रहिएगा, बस अपनी तैयारी को एक पूर्णता की ओर ले जाइए। तो यहाँ पे देखिएगा मुख्यमंत्री जी ने किस प्रकार से तुरंत भेंट मुलाकात में अपना निर्णय लिया। इसी वजह से मैं आप सभी को बोलता हूं कि अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत है, सरकारी नौकरी का रिजल्ट नहीं आ रहा है या अन्य चीज़, तो आप भेंट मुलाकात में जाइए, वहाँ पे सीधा आप बात करिए और देखिए उसका परिणाम आपको तुरंत परिणाम आपको देखने को मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं देखिए अभी पूरा चीज़ एक्शन मोड पे कार्य कर रही है गवर्नमेंट, तो आप लोगों को यहाँ पे आपको फ़ायदा मिल सकता है। तो आप लोग बिल्कुल जाइएगा, चाहे वो विधानसभा भर्ती से संबंधित हो या अन्य प्रॉब्लम। तो आप लोग अगर विधानसभा भर्ती का रिजल्ट चाहते हैं तो मुख्यमंत्री जी अभी भेंट मुलाकात कर ही रहे हैं, आप वहां जाके उनसे सीधा बोल सकते हैं कि सर अभी तक विधानसभा भर्ती का रिजल्ट नहीं आया है, कृपया करके इसके रिजल्ट को जल्दी लाने का कष्ट करें, ऐसा करके। और उसके बाद देखिएगा कि मुख्यमंत्री के एक आदेश से हो सकता है आपको रिजल्ट तुरंत के तुरंत भी मिल जाए। तो ये ज़्यादा अतिशयोक्ति नहीं होगी ये बोलना, क्योंकि जिस प्रकार से मुख्यमंत्री जी कार्यवाही करते हैं उस हिसाब से यहाँ पे तुरंत आपको परिणाम देखने को मिलते हैं। इसी के साथ देखिए अगली खबर ये है कि बहुत ही महत्वपूर्ण कि तेरह सौ अड़सठ पदों पर भर्ती होगी। जैसा कि यहाँ पे आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, यहाँ पे देखिएगा Swami Atmanand English medium school. जैसा कि मैंने आपको कुछ दिनों पहले बताया था कि छिहत्तर नए आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल खुल रहे हैं हमारे पूरे छत्तीसगढ़ में, अलग-अलग जिलों में। जिस प्रकार से मुख्यमंत्री जी भेंट मुलाकात में घोषणा किए हैं उस हिसाब से अलग-अलग जिलों में जो है उनकी, अ, बोलना चाहिए खोले जाएंगे Swami Atmanand English medium school. अब देखिएगा इन सभी स्कूलों में संविदा भर्ती भी होगी और प्रतिनियुक्ति के आधार पर भर्ती होगी। तो सबसे पहले जो पद भरे जाएंगे प्रतिनियुक्ति के आधार पर भरे जाएंगे और उसके बाद अगर वहाँ पे जो कर्मचारी नहीं मिलेंगे तब उनकी संविदा नियुक्ति होगी। तो देखिए एक स्कूल में लगभग यहाँ पे बताया गया है 18 पद स्वीकृत किए गए हैं। इस प्रकार से अगर आप 76 इंटू 18 करेंगे तो आपको तेरह सौ अड़सठ पद यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो लगभग तेरह सौ अड़सठ पद यहाँ पे जो है, अ, प्रतिनियुक्ति और संविदा के तहत भरे जाएंगे स्वामी आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूलों के लिए। तो ये एक सुनहरा अवसर है कि जिन्होंने अभी तक जिनका नहीं हो पाया होगा तो वो बाकी जो अभी नए इंग्लिश मीडियम स्कूल खुले हैं तो वहाँ पे ज़रूर अप्लाई करिएगा, आपका नंबर लग सकता है।
इसके बाद देखिए बहुत ही गंभीर विषय है, यहाँ पे देखिए आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ये बात है दुर्ग जिले में। दुर्ग जिले में जो Swami Atmanand English medium school है उसमें भर्ती नियमों को ताक में रहकर भर्ती की गई और जैसे ही इसकी तीन सदस्यीय समिति ने जांच की और इसको गलत पाया, तुरंत उन सभी को जो है बर्खास्त कर दिया गया, मतलब नौकरी से निकाल दिया गया। तो देखिए किस प्रकार से गलत का परिणाम गलत ही होता है। तो याद रखिएगा, आप लोग बड़ी ईमानदारी से कार्य करें, ईमानदारी से अपनी पढ़ाई करें, अपनी तैयारी करिए, क्योंकि देखिए गलत का नतीजा गलत ही निकलता है। आखिर ये जो है देखिए प्यून की भर्ती भी गलत तरीके से की गई, साथ में यहाँ पे बताया गया कि सोशल साइंस के शिक्षकों को भी बर्खास्त कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं ये पूरी तरीके से एक नया मामला था और गंभीर मामला था कि किस प्रकार से देखिए गलत का नतीजा हमेशा गलत ही होता है। तो आप लोग बिल्कुल भी ईमानदारी से कार्य करिए और अपनी भर्ती लीजिए। इसके बाद देखिए जैसा कि मैंने आपको कुछ दिनों पहले बताया था, 440 पदों पर उर्दू शिक्षकों की जो बोलना चाहिए मांग है, यहाँ पे नगरीय प्रशासन विभाग के द्वारा जो बताया गया था कि 440 पद खाली है हमारे पूरे छत्तीसगढ़ में, तो उसकी जो भर्ती प्रक्रिया है वो बहुत ज़्यादा तेज हो गई है। आने वाले समय में आपको 440 पदों पर जो उर्दू शिक्षक की है वो भर्ती आपको देखने को मिल सकती है। तो ये सभी के लिए एक नया अवसर होगा, क्योंकि आज तक छत्तीसगढ़ में उर्दू शिक्षकों की भर्ती नहीं हो पाई। तो कहीं ना कहीं सारे लोगों के लिए वैकेंसी आ रही है। अब जो चाहे वो बिजली विभाग के रिजल्ट की बात हो या आप सभी जानते हैं कि जो विधानसभा भर्ती के रिजल्ट की बात हो, दोनों का रिजल्ट रुका हुआ है। आप लोग जिनको रिजल्ट की आवश्यकता है, बिजली विभाग का रिजल्ट वो तय समय सीमा में आ जाएगा। रही बात विधानसभा भर्ती का रिजल्ट, तो आप लोग भेंट मुलाकात में जाके अपनी समस्या बता के उसका परिणाम जान सकते हैं। यही एक पूरा पॉजिटिव न्यूज़ देना था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तथा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।